गुड मॉर्निंग कैसे हो आप सब? I hope आप सब अपने घरों में खुश होंगे। आज मैं आप लोगों को हिंदी में छोटी ई की मात्रा वाले शब्द बताऊंगी। ये है आपका छोटी ई और ये है छोटी ई की मात्रा। तो ऐसे तो बहुत सारे शब्द होते हैं बेटा छोटी ई की मात्रा वाले, लेकिन मैं आपको यहाँ दस शब्द आज बताऊंगी। तो सबसे पहले आप यहाँ मैम जो बता रही हैं उसको सुनिए, फिर उसके बाद जब मैम राइट करेंगी तो आप लोग साथ साथ राइट करोगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए नंबर वन में क्या है, प में छोटी ई की मात्रा पी न पिन। नंबर टू है आपका द में छोटी ई की मात्रा दी न दिन। तो पिन किसको बोलते हैं? पिन मैंने आप लोगों को बताया था पहले और क्लास में भी मैंने आप लोगों को बताया है कि पिन बोला जाता है जो आपकी मम्मा साड़ी में लगाती है उसको, और जो आपके पापा पेपर्स में यूज़ करते हैं पेपर पिन, उसको भी हम लोग पिन बोलते हैं। पिन दो तरह के होते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ नंबर टू है आपका द में छोटी की मात्रा दीना दिन। दिन सुबह के समय को बोलते हैं, मैंने आप लोगों को बताया है सुबह के समय को हम लोग दिन बोलते हैं। नंबर थ्री में देखिए क्या है, ग में छोटी की मात्रा गी न गिन। गिन किसको बोलते हैं? गिन जब हम लोग कोई भी चीज़ गिनते हैं, काउंट करते हैं, जैसे आपके पास बॉल्स हैं बहुत सारे, तो उसको आप काउंट करोगे, गिनोगे, तभी तो आपको पता होगा कि कितने हैं। तो ये गिन मतलब होता है गिनना, ठीक है। नंबर फोर है आपका द में छोटी की मात्रा दी ला दिल। दिल आपके शरीर के अंदर का भाग है, ठीक है। तो अब है यहाँ नंबर फाइव में आपका है ब में छोटी की मात्रा बी ला बिल। बिल हम लोग किसको बोलते हैं? आप लोग पढ़े हो, ईवीएस में आप लोग पढ़े हो कि रैट के घर को क्या हम लोग बोलते हैं? बिल बोलते हैं, जिसमें सभी लोगों का हाउस होता है। मैंने आप लोगों को बताया था सभी लोगों का हाउस होता है। तो चूहा जहाँ रहता है उसका जो घर होता है उसको हम लोग बिल बोलते हैं, इंग्लिश में उसको होल बोलते हैं, ठीक है। तो ये है आपका बिल। नंबर सिक्स है आपका ख में छोटी की मात्रा खी ल खिल। खिल किसको बोलते हैं? खिल बोलते हैं खिलना। जैसे आपका आप लोग देखे हो, देखे होगे, जब सुबह का समय होता है तो बहुत सारे ऐसे फूल होते हैं जो ऐसे बंद होते हैं, वो धीरे धीरे खिलना स्टार्ट करते हैं। तो वही होता है सुबह के समय में फूल खिल जाते हैं, तो उसी को हम लोग बोलते हैं खिल। अब है आपका नंबर सेवन है आपका त में छोटी की मात्रा तीला तिल। तिल किसको बोलते हैं? आप लोग तिलकुट खाते हो ना, तो उसमें तिल होता है। आप लोग जब चौदह जनवरी होता है, उसमें हम लोग चूड़ा दही जो खाते हैं तो उसमें हम लोग तिल का बना हुआ तिलवा खाते हैं। तो उसको हम लोग, वो उसमें तिल होता है ना, वाइट वाइट आप लोग देखे होंगे, तो उसको हम लोग तिल बोलते हैं, ठीक है। अब है आपका नंबर एट। नंबर एट में है फ में छोटी की मात्रा फीरा फिर। जैसे आपकी मम्मा बोलती है, कोई काम मना करती है कि आप ये काम मत करो, लेकिन आप फिर से वही काम करते हो, तो आपकी मम्मा बोलती है कि फिर से वही काम किए, तो फिर का मतलब होता है वही फिर, ठीक है। नंबर नाइन में आपका है स में छोटी की मात्रा सीरा सिर। सिर किसको बोलते हैं? ये आपका शरीर का एक अंग है, आप लोग जानते हो, हेड मीन्स सिर, तो ये वही सिर है, ठीक है। अब है आपका नंबर टेन, ग में छोटी की मात्रा गीरा गिर। गिर गिरना को बोलते हैं, जैसे आप लोग खेलते हो, कभी-कभी जंप करते हो तो गिर जाते हो, तो गिर उसी को बोलते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आप लोगों को समझाया दस शब्द। अब आप लोग मैम के साथ लिखना स्टार्ट कीजिएगा। तो आप लोग टेक आउट हिंदी कॉपी, और आप लोग ये हिंदी की कॉपी है, आप लोग यहाँ मैंने आप लोगों को बताया है, यहाँ क्लास राइट कीजिए, सब्जेक्ट राइट कीजिए Hindi, H I N D I Hindi, और यहाँ छोटी लिखिए, और ये छोटी की मात्रा है ये। तो अब हम लोग यहाँ की मात्रा वाले शब्द, छोटी की मात्रा वाले शब्द। अब उसके बाद यहाँ आप लोग डेट राइट कीजिए और डे राइट कीजिए। मैंने आप लोगों को बताया है तो कौन सा डेट है और कौन सा डे है वो आप लोग यहाँ राइट कर लीजिए, और उसके बाद आप लोग यहाँ लिखना स्टार्ट कीजिए। तो यहाँ मैम भी लिखना स्टार्ट कर रही हैं, नंबर वन यहाँ डालिए, सब में number one two, number three, number four, ऐसे पहले नंबर डाल लीजिए, five six seven eight nine ten. उसके बाद हम लोग लिखना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ चलिए अब हम लोग लिखते हैं। नंबर वन में क्या है, प में छोटी की मात्रा, जैसे आपका ये है प न, प न पन कोई शब्द नहीं होता है, कुछ होता है क्या? नहीं होता है ना। तो इसमें हम लोग अगर यहाँ मात्रा लगा दे प में छोटी की मात्रा, तो ये पिन हो जाएगा। और अगर हम लोग, मैंने आ की मात्रा भी आप लोग को बताया है, अगर यहाँ मैं प में आकार लगा दूँ तो ये हो जाएगा पान। तो पान एक हो गया आ की मात्रा वाला शब्द, और यहाँ पर हम लोगों को छोटी की मात्रा लगाना है, प में छोटी की मात्रा पीना पिन। नंबर टू में है द में छोटी ई की मात्रा दीना दिन। तो ऐसे ही जैसे मैं आप लोग को मात्रा के साथ जैसे लिखवा रही हूँ वैसे ही आप लोग लिखोगे, ठीक है। बोलकर द में ये है छोटी की मात्रा, द में छोटी की मात्रा, ऐसे ही बोलोगे, ठीक है। द में छोटी की मात्रा दी, न, दिन। ठीक है? नंबर थ्री में आपका है ग में छोटी की मात्रा गी न गिन। ग में छोटी की मात्रा गी न गिन। ठीक है? अब है आपका नंबर फोर में है आपका द में छोटी की मात्रा दी ल दिल। द में छोटी की मात्रा दी ल दिल। ठीक है? अब है आपका नंबर फाइव। नंबर फाइव में देखिए क्या है? ब में छोटी की मात्रा बी ल बिल। ब में छोटी की मात्रा बी ल बिल। ठीक है? तो आप लोग सुंदर राइटिंग में राइट कीजिएगा, जैसे मैम राइट की हैं यहाँ इसी तरह से। अब है आपका नंबर सिक्स में है ख में छोटी की मात्रा खी ल खिल। ख में छोटी की मात्रा खी ल खिल। ठीक है? Now next देखिए क्या है नंबर सेवन। त में छोटी की मात्रा, त में छोटी की मात्रा ती ल तिल। आप लोग का छोटी की मात्रा देखना है कि किस साइड से लगाना है, ठीक है? तो ये छोटी की मात्रा जहाँ आपका नंबर है वहाँ से स्टार्ट होता है, इस साइड ही लगता है। तो त में छोटी की मात्रा ती ल तिल। फिर है आपका नंबर एट में है फ में छोटी की मात्रा फी र फिर। फिर नंबर नाइन में है आपका स में छोटी की मात्रा सी र सिर। स में छोटी की मात्रा सी र सिर। फिर नंबर टेन में क्या है? ग में छोटी की मात्रा गी र गिर। ग में छोटी की मात्रा गी र गिर। तो ये आज आप लोगों को मैंने बताया छोटी की मात्रा वाले शब्द। तो आप लोग इसको छोटी की मात्रा वाले शब्द को अपने हिंदी की कॉपी में राइट कीजिए एंड लर्न कीजिए। इसको याद जरूर कीजिए क्योंकि आपका एग्जाम आने वाला है, याद कीजिए और बार बार ऐसे पढ़ना है। प में छोटी की मात्रा पी न पिन, द में छोटी की मात्रा दी न दिन, ग में छोटी की मात्रा गी न गिन, द में छोटी की मात्रा दी ल दिल। तो छोटी की मात्रा इसी तरह से जैसे मैम बोल रही हैं वैसे ही आप लोग बोलकर राइट करोगे। पिन, दिन, गिन, दिल, बिल, खिल, तिल, फिर, सिर, गिर। ठीक है, तो इसको आप अच्छे से लिखोगे और याद करोगे। ठीक है, thank you.